Good morning students, welcome back to maths virtual class. बेटा अब हमारी समर वेकेशंस ख़त्म हो चुकी हैं और आज से हमारी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो रही हैं, है ना। आज जो हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं वो है हमारा chapter three, factors and multiples. Chapter start करने से पहले हम ये देखेंगे कि फैक्टर्स और मल्टीपल्स क्या होते हैं। देखिए, मैंने दो नंबरों को मल्टीप्लाई किया, थ्री मल्टीप्लाइड बाय फाइव। जब मैंने थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो इनका प्रोडक्ट क्या आया, फिफ्टीन। तो ये जो फिफ्टीन आया है, fifteen is a multiple of three and five. Okay, और ये थ्री एंड फाइव क्या है, three and five are factors of fifteen. इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम दो नंबरों को मल्टीप्लाई करते हैं तो जिन नंबरों को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जैसा कि हम यहाँ पे थ्री और फाइव को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो जिन नंबरों को हम मल्टीप्लाई करते हैं वो कहलाते हैं हमारे फैक्टर्स, और मल्टीप्लाई करने पे जो उनका प्रोडक्ट आता है, जैसे यहाँ पे क्या आया फिफ्टीन, तो फिफ्टीन क्या हो गया यहाँ पे मल्टीपल। जिन नंबरों को मल्टीप्लाई करते हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे फैक्टर्स, और मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमारा प्रोडक्ट आता है वो कहलाता है हमारा मल्टीपल। ओके, एक एग्जांपल और देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, तो ये fifteen and three, fifteen and three are factors of forty five, क्योंकि इन दोनों को नंबर को मल्टीप्लाई करने पे ही तो फोर्टी फाइव आया था, तो फिफ्टीन और थ्री क्या हो गया यहाँ पे फैक्टर्स हो गए फोर्टी फाइव के, और फोर्टी फाइव क्या हो गया, forty five is a multiple of fifteen and three. Okay, अब हम अपने एक्सरसाइज थ्री ए करते हैं। एक्सरसाइज थ्री ए का क्वेश्चन नंबर वन है fill in the blanks. First part है three multiplied by eight is equal to twenty four, so three and eight are dash of twenty four. तो थ्री और एट यहाँ पे क्या हो जाएंगे, factors, factors of twenty four. Okay, Seven multiplied by nineteen is equal to one hundred thirty three. So dash and dash are factors of one hundred thirty three. तो देखिए 133 के फैक्टर्स यहाँ पे क्या होंगे? Seven and nineteen. So seven and nineteen are factors of 133। Okay बेटा, नंबर टू है से यस और नो। इसका फर्स्ट पार्ट देखिए क्या है, 12 is a factor of 108। तो ये क्या है हमारा? यस। अब ये यस कैसे है ये देखिए, जब हम 12 की 9 में मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है 108। तो यहाँ पे 12 और 9 क्या हो गए? फैक्टर्स, है ना, और 108 क्या हो गया? मल्टीपल। यहाँ पे 12 और 9 क्या हो गए हमारे फैक्टर्स, और वो यहाँ पे क्या कह रहा है 12 is a factor of 108, यानी कि 12 एक फैक्टर है 108 का, तो इसलिए क्या हो गया ये यस। सेकंड पार्ट है 36 is a factor of 18, 36 factor है 18 का, तो देखिए ये क्या होगा हमारा नो। ये नो कैसे होगा, हम 18 की जब 2 में मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है हमारा 36। तो यहाँ पे 36 क्या है, ये है यहाँ पे हमारा मल्टीपल, है ना, और 18 और 2 क्या है यहाँ पे हमारे फैक्टर्स, और वह यहाँ पे क्या कह रहा है 36 is a factor of 18, तो इसलिए ये क्या हो गया नो, क्योंकि 36 क्या है मल्टीपल। क्लियर। थर्ड पार्ट है the largest multiple of 14 is 14, ये क्या हो जाएगा हमारा नो। ये नो क्यों होगा, देखिए जब हम 14 का टेबल लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं हम, 14 वन ज़ा 14, 14 टू ज़ा 28, 14 थ्री ज़ा सॉरी 14 थ्री ज़ा 42, इस तरीके से हमारा 14 का टेबल चलता है। तो ये 14 क्या हो गया यहाँ पे, यहाँ पे क्या हुआ ये स्मॉलेस्ट मल्टीपल, ओके। और यहाँ पे क्या रहा है, क्या कह रहा है the largest multiple of 14 is 14, इसलिए ये क्या हो जाएगा नो। क्लियर बेटा। डी पार्ट है the smallest factor of 21 is 1, ये क्या होगा हमारा यस, क्योंकि भी किसी भी नंबर का स्मॉलेस्ट फैक्टर क्या, सॉरी किसी भी नंबर का स्मॉलेस्ट फैक्टर क्या होता है 1। ओके, क्वेश्चन नंबर सी है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। इसका फर्स्ट पार्ट है write the first four multiple of 9। First four multiple लिखने हैं 9 के, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। क्लियर। बी पार्ट है the write all the multiples of 8 lying between 50 and 90। यहाँ पे हमें 8 के वो सारे मल्टीपल्स लिखने हैं जो 50 और 90 के बीच में आते हैं। तो देखिए क्या होंगे, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। हम यहाँ पे हमें 50 से स्टार्ट करने हैं ना, 50 और 90 के लिखने हैं, इसलिए हम एट सेवन ज़ा से स्टार्ट कर रहे हैं। एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, एट टेन ज़ा एट्टी।
एट इलेवन ज़ा एट्टी एट। ये fifty six, sixty four, seventy two, eighty और एट्टी एट, ये फाइव एस वो मल्टीपल्स हैं जो फिफ्टी और नाइन्टी के बीच में आते हैं। ओके बेटा।